Hello students, welcome to concept videos on PHYSICS on FINGERTIPS. Our topic is capillary rise in a tube of insufficient height. So देखिए, हमें पता है कैपिलरी हाइट क्या होती है। कैपिलरी हाइट, कैपिलरी हाइट का formula h equals to two T cos theta upon rho R G होता है, या फिर two T upon capital R G rho. So यहाँ पर स्मॉल are क्या होता है, कैपिलरी की रेडियस। कैपिटल आर क्या होता है, जो लिक्विड मेनिस्कस होता है उसका रेडियस होता है। अब यहाँ से क्या मिला, H multiply by R equals to two T upon rho G. So two T rho and G ये सब कांस्टेंट है। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हुआ एच मल्टीप्लाई बाय आर ये क्या होगा, कांस्टेंट होगा। H multiply by R constant का मतलब समझ रहे हैं आप, यानी एच इंक्रीज होगा तो आर डिक्रीज होगा और एच डिक्रीज होगा तो आर इंक्रीज होगा। इसका मतलब समझिए, देखिए मान लीजिए ये कैपिलरी ट्यूब थी, इस समय इसकी हाइट कितनी है, एच, और ये लिक्विड का इसमें शेप है। लिक्विड के शेप को दूसरे कलर से दिखा दिया हमने। अब क्या हुआ, हमने इसको कर दिया कट, मान लो इसको कट कर दिया इतना, या फिर हाइट हमने कम कर दी, तो क्या होगा उस कंडीशन देखिए, मान लो ये हमने हाइट कर दी इतनी एच डैश, तो क्या होगा, देखिए हाइट कम करने पर रेडियस इंक्रीज होता है, तो रेडियस इंक्रीज होने का मतलब होता है और ज़्यादा फ्लैट होना। तो ये क्या हो जाएगा, ये जो इनका अभी ये जो कर्वेचर इतना ज़्यादा था अब थोड़ा फ्लैट हो जाएगा, इस तरीके से स्प्रेड हो जाएगी, है ना, ठीक है, यानी रेडियस कम हो जाएगी। लेकिन क्या ये लिक्विड नीचे गिरेगा क्या, नहीं, रेडियस इंक्रीज हो जाएगी, फ्लैट हो जाएगी, लेकिन ये नीचे नहीं गिरेगा। सो देखिए, when the capillary tube is cut and its length is less than height h, तो उस कंडीशन में क्या होगा, then the liquid, जो लिक्विड है वो क्या होगा, rises up to up to top of the tube and spreads in such a way that the radius of the liquid meniscus increases and it becomes more flat so that h into r equals to h dash r dash equals to constant. Hence liquid does not overflow, बाहर नहीं गिरेगा। ठीक है, अब देखिए हमें पता है h dash is less than h है, तो उस कंडीशन में क्या होगा, r dash is greater than r। So r dash को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए इससे क्या मिलेगा, इससे हमें मिलेगा r dash upon cos theta dash is greater than r upon cos theta. It means theta dash is greater than theta, यानी एंगल ऑफ कॉन्टैक्ट इस कंडीशन में बढ़ जाता है।